हलो बच्चों, next question क्या है देखो अपने पास, find the zeros of the following quadratic polynomial and verify relation between the zeros, तो चलो, इसके पहले हम लोग क्या निकाल देते हैं, फटा फटा अपना roots निकाल लेते हैं, zeros, एक second, इसके zeros निकाल लेते हैं, x square minus का 2x minus 8 बराबर 0, 4 2s आए, अब यह कितना आजाएगा, minus का 4, plus का 2, 0, ओके, अब हम लोग इसमें क्या निकाल लेते हैं सबसे पहले, verify करना, zeros तो आगए, verify कर लेते हैं, verify के लिए क्लिए क्या निकलता है हमारा पास, sum of root, किसके बराबर होता है, minus b upon में a, अब दो को root क्या दिया है, 4 minus 2, add कर लेंगे न दोनों को 4 minus 2, कितना आजाएगा अपने पास, minus का 2, अब इधर value रख लेते हैं, b की value कितनी दी बटा, minus 2, a की value 1, clear है, ये, अच्छा plus में आएगा, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास, plus का 2, तो ये दोनों चीज़े आपस में क्या हो गई, बराबर, आप क्या निकालते हैं, product of the root, किसके बराबर होता है, c by a, दोनों का multiply, c, c का answer कितना है, minus का 8, और ये हो जाएगा 1, कितना answer आजाएगा, minus का 8, तो देखो verify भी हो गया, और अपने zeros भी निकल कर आगे,